आराम से पढ़िए क्वेश्चन को, मुझे बताइए आपका आंसर क्या होगा जल्दी से। कहता है rate apply for a foreign exchange transaction which involve immediate conversion of currency is known as. क्या उसे हम रेडी रेट कहते हैं, क्या उसे हम फॉरवर्ड रेट कहते हैं, क्या उसे हम मर्चेंट रेट कहते हैं, क्या उसे हम लॉन्ग रेट कहते हैं? मुझे बताइए जल्दी से आपका आंसर क्या होगा। एक इंफॉर्मेशन मैं आप लोगों को ये देना चाहता हूं सभी लोगों को जल्दी से कि सोलह तारीख को जो बैच स्टार्ट होगा bfm का, उसकी जो टाइमिंग है वो ज़रा याद रखिएगा एवरीवन। उसकी जो टाइमिंग है ना, वो टाइमिंग आपको bfm की अगर मैं बात करता हूं तो सोलह तारीख को मॉर्निंग टेन ए एम पर पहली क्लास है, ठीक है। उसके बाद सारी क्लासेस टेन पी एम पे होंगी, बस संडे को याद रखना क्लासेस हमारे टेन ए एम पे, पहली क्लास मॉर्निंग में टेन ए एम पर होगी। ये सभी लोगों तक पहुंचा दीजिएगा, ठीक है। चलिए, तो सभी लोगों का आंसर आ रहा है ए, बिल्कुल सही है। ये हमारा कहलाता है टी प्लस जीरो, तो जिसे हम रेडी और जिसे हम कैश दोनों कहते हैं, है ना। चलिए next one. Hi Anuprita, welcome, good evening everyone. Now a rate of exchange established between any two currency. देखिए मैं क्वेश्चन को मल्टीपल तरीके से घुमा के आपके सामने दिखा रहा हूं कि कैसे भी क्वेश्चन घुमा के पूछे आपका क्वेश्चन गलत ना हो। Any two currency on the basis of the respective quotation of each currency in terms of a third currency, तो उसे हम क्या कहते हैं? क्या इसे हम क्रॉस रेट कहेंगे, क्या इसे हम मर्चेंट रेट कहेंगे, क्या इसे हम कंपोजिट रेट कहेंगे? मुझे जल्दी से जरा आप लोग बताइए जिन्होंने कल का सेशन देखा था कि ऐसी कौन सी चार करेंसी हैं जिनके साथ जो हमारा रेट होगा वो रेट हमेशा अवेलेबल होता है डायरेक्ट। मुझे बताइए जल्दी से कमेंट करके वो चार कौन सी करेंसी है एवरीवन, वो चार कौन सी करेंसी है, वो चार कौन सी करेंसी है?
जल्दी से, वो चार कौन सी करेंसी है? ग्रेट, हम्म, ग्रेट, बहुत अच्छा, ग्रेट। चलिए, तो यहां आंसर आएगा क्रॉस। मतलब कहने का मैंने कल भी बताया था, डॉलर वर्सेस रुपीस अवेलेबल है और डॉलर वर्सेस यूरो भी अवेलेबल है, और अगर हमको रुपीस वर्सेस यूरो निकालना है तो हम क्रॉस करेंगे, और इसी क्रॉस के बिहाफ पर कल मैंने आप लोगों को केस स्टडी भी कराई थी। चलिए अगला बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से पढ़िए। नाम है clearing house interbank payment system, जिसे हम शॉर्ट में चिप के नाम से जानते हैं, है ना। तो CIPP is a private clearing house for large value transaction. तो आपको बताना ये कौन सी कंट्री में है, क्या ये यू के का है, क्या ये यू एस ए का है, क्या ये स्विट्जरलैंड का है, क्या ये फ्रांस का है, क्या ये जापान का है? मुझे बताइए जल्दी से, क्या ये जापान का है, क्या ये यू के का? याद रखना ये सारे कॉन्सेप्ट ना मैं कराऊंगा बी एफ एम वाले बैच में, ठीक है एवरीवन। वहां हम आराम से टॉपिक भी कवर करेंगे, फिर उसके बाद उसका कॉन्सेप्ट तो क्लियर करेंगे ही, फिर हम करेंगे लास्ट में प्रैक्टिस, डेली ये चलेगा। और ज़्यादा समय आपका नहीं लूँगा, वहाँ भी काम का समय ही लूँगा। तो ये जो बहुत फेमस है जहाँ का नाम है यू एस ए, याद रखना जरा, समझ लो है क्या एक्चुअली, इंपॉर्टेंट है। चिप का फुल फॉर्म याद रखिएगा एवरीवन, है ना। ये clearing house inter bank payment, जैसे हमारे देश में नहीं पेमेंट सिस्टम है बहुत सारे, इसी प्रकार ये अमेरिका के हैं। और ये एक बहुत मेजर पेमेंट सिस्टम है जो अमेरिका में स्टार्ट हुआ था नाइनटीन सेवेंटी में, ठीक है, यह पूरे तरीके से ऑटोमेटेड है, computer based messaging and net settlement payment system, जिसको वहाँ के बहुत सारे मेजर बैंक यूज करते हैं फॉर सेटलमेंट के लिए of a large part of U S dollar payment. जब भी कोई पेमेंट डॉलर में होती है तो उसका जो सेटलमेंट होती है वो चिप ही करती है। चिप वॉज एस्टेब्लिश्ड बाय, तो यू एस ए में पता होगा यू एस ए एक ऐसी कंट्री है जो स्टेट वाइज करेंसी है, तो वहाँ की जो न्यूयॉर्क क्लियरिंग हाउस है उसने इसको स्टार्ट किया था, है ना, as a substitute to pay कि लोग चेक कम यूज करें और फंड ज़्यादा यूज करें ट्रांसफर करने के लिए। Over the period CHIP has grown both in volume, लोग ज़्यादा यूज करने लगे, और साथ में अगर मैं बोलूँ वर्तमान में अमेरिका में करीब उनचास ऐसे बैंक हैं जो इस सिस्टम को यूज कर रहा है। एवरीबॉडी, I hope chip सभी लोगों का क्लियर हो गया। यस पूर्व, is great यार, वेरी ग्रेट ग्रेट। चलो अगला आपको बताना है कि जो फॉरेन एक्सचेंज का हम कह रहे हैं जिसमें जो profit and loss at the closing rate of every month, उसको कौन अनाउंस करता है? फिडाई करती है, आर बी आई करती है, फेमा करती है, और इनमें से कोई नहीं। ध्यान से, evaluation of foreign exchange profit and loss at the closing rate of every month as announce, ये काम किसका है? क्या ये काम फिडाई करती है? क्या ये काम आर बी आई करती है? क्या ये काम फेमा करती है? क्या ये काम इनमें से कोई नहीं? प्लीज अपने आंसर्स को हमारे साथ शेयर करिए एवरीवन। अच्छा मुझे बताओ, क्या मैंने ये कहा कि रूल रेगुलेशन को कौन डिसाइड करता है? मेरा क्वेश्चन, हम लोग का क्वेश्चन ये है कि जो फॉरेन एक्सचेंज में आप, जैसे मान लीजिए आपका बैंक ने, आपका बैंक डीलिंग कर रहा है फॉरेन एक्सचेंज में, तो आपके बैंक का जो डीलिंग हो रहा है उसका जो प्रॉफिट लॉस निकल के आ रहा है एट the last में, वो कौन डिसाइड करेगा? वो क्या फेमा करेगा? FEMA is not a decider, FEMA is for what कि क्या रूल रेगुलेशंस होंगे उसको डिसाइड करता है। अब मुझे बताओ कि आंसर क्या होना चाहिए, मुझे बताओ आप लोग। अच्छा, जितने भी हमारे व्यूअर देख रहे हैं प्लीज चैट को मिनिमाइज करिए, ये सारे वीडियो आपके प्लेलिस्ट में सेव हो जाएंगे, तो जल्दी से चैट को मिनिमाइज करके से, सेशन को लाइक कर दीजिए, तब सेव हो जाएगा आपके प्लेलिस्ट में।
फिर ध्यान दीजिए, तो आप हमारे इंडिया में जो फॉरेक्स है, मुझे बताइए ऑथराइज डीलर कौन ऑथराइज करता है? फिडाई करती है ना। तो फिडाई का ये सारा काम है, वही बताती है कंसर्न बैंक को, वही बताती है कंसर्न बैंक को कि भाई साहब कि एट the last में ये रहा प्रॉफिट, ये रहा लॉस, और आपको वैल्यू देती है। कभी भी आर बी आई नहीं, याद रखिएगा हमेशा फिडाई। अब जरा समझिएगा ध्यान से, फिडाई का फुल फॉर्म क्या होता है? Foreign exchange dealer association of India, जिसको हम लोग फिडाई कहते हैं। यह एक प्रकार का सेल्फ रेगुलेटरी ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम लोग एस आर ओ भी कहते हैं, जैसे ना इसरो, बट ये एस आर ओ है। फ्रॉम इन नाइनटीन फिफ्टी एट में बन के तैयार हो गया with the approval of the R B I to take over the function then undertaking by exchange bank association, यानी जो काम एक्सचेंज बैंक एसोसिएशन करता है उसके बिहाफ में ये करेगा, on behalf of foreign bank operating in India. तो आंसर हमारा क्या होगा सर? फिडाई होगी, ना कि आर बी आई और ना कि इनमें से कोई नहीं। ठीक है, चलिए अगला ध्यान से पढ़िएगा, इस क्वेश्चन को बहुत ध्यान से पढ़िए। Who has advised, who has advised that the board of director of bank should frame an appropriate policy and fix suitable limit for its forex dealing operation. यानी आपकी ऑर्गेनाइजेशन में आपका जो डीलिंग रूम है, जो फॉरेक्स में डील करता है, तो उसके लिए कहा जा रहा है कि who has advise the board of director of bank should frame an appropriate policy, ठीक है, and fix suitable limit for its forex dealing operation. ये कौन डिसाइड करता होगा मुझे बताइए? R B I, I B A, concern bank और गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। आइए देखिए ध्यान से दीजिए, मेरे बैंक में बोर्ड ऑफ मेंबर है, ठीक, मेरे बैंक में बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी होंगे। भैया एस बी आई में जो एस बी आई है उसमें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स भी होंगे, बोर्ड ऑफ मेंबर कहते हैं। तो इनको कहा एस बी आई ने कि भाई आप हिसाब से फ्रेम करो पॉलिसी। याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपके मॉडल बी में हम लोग एक टॉपिक पढ़ेंगे, यूनिट पढ़ेंगे क्रेडिट रिस्क। तो आपके बैंक में क्या पॉलिसी होनी चाहिए, जब भी पॉलिसी की बात आती है ना तो पॉलिसी डिसाइड कभी भी आर बी आई नहीं करती है, आपका बैंक है, आप डिसाइड करिए कि आपके बैंक के हिसाब से पॉलिसी क्या होनी चाहिए। तो याद रखिएगा, जब भी फॉरेक्स डीलिंग ऑपरेशन की बात होगी आपके बैंक में, आपके बोर्ड ऑफ मेंबर की बात होगी, तो हमेशा आंसर कंसर्न बैंक होगा, ना कि आरबीआई होगा। मुझे बताइए सभी लोग कमेंट करके, यह क्वेश्चन सभी लोगों का क्लियर हुआ एवरीबॉडी? चलिए ओके, देखिए यहां पर दो आंसर है बट आरबीआई नहीं, आंसर हमारा कंसर्न बैंक होगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट वन, ध्यान से इसको पढ़िए। It is the most common and obvious risk in foreign exchange dealing operation and arise mainly on account of fluctuation in exchange rate and when mismatch occur in assets and liability and receivable and payable. इसे हम क्या कहते हैं? क्या इसे हम एक्सचेंज रिस्क कहेंगे? क्या इसे हम ऑपरेशनल रिस्क कहेंगे? क्या इसे हम क्रेडिट रिस्क कहेंगे? या इसे हम ऑल कहेंगे? इनमें से कोई नहीं। मुझे बताइए जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। It is the most common and obvious risk in foreign exchange. सबसे कॉमन रिस्क की बात हो रही है, जो सबसे कॉमन रिस्क है जब हम बात करेंगे फॉरेक्स की, उस रिस्क को क्या कहते हैं? Dealing operation and arise mainly on account of fluctuation in exchange rate और when mismatch occur in asset liability and receive payable, तो उसे हम क्या कहेंगे मुझे बताइए जल्दी से एवरीबॉडी। एक आप लोग अपडेट करिएगा, जरा ध्यान से देखिए क्वेश्चन को। क्वेश्चन एक पॉइंट बहुत यूनिक सा कह रहा है एवरीवन, ठीक है, बहुत प्यारा सा बात कह रहा है, जरा समझिएगा क्वेश्चन को। जो पिछला क्वेश्चन था, अगर मैं इस क्वेश्चन की बात कहूं आप सभी लोगों से, तो याद रखिएगा यहां जो एग्जैक्ट आंसर होना चाहिए वो आंसर बिल्कुल सही होना चाहिए। आंसर यहां पर आरबीआई होना चाहिए। क्यों, मैं रीजन बताता हूं। देखिए यहां पर अगर ये कहा जाता क्वेश्चन, मैंने बाद में देखा कि आरबीआई मतलब कौन डिसाइड करता है बैंक में, यहां डिसाइड नहीं है, यहां ये कह रहा है who has advise the board of director, मतलब एसबीआई का जो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होगा उनको कौन एडवाइस कर रहा है।
समझ रहे हैं ध्यान से एवरीवन। देखिए एक पॉइंट था मिस्टेक हुआ, हमने ध्यान नहीं दिया, who advice, तो आंसर हमने दूसरा दिया। तो यहां आंसर बिल्कुल सही है, आरबीआई होगा। जिनका भी आंसर आरबीआई था बिल्कुल वो सही है ना एवरीवन। यहां पर यह नहीं कह रहा है कि एसबीआई के अंदर पॉलिसी डिसाइड कौन कर रहा है, यहां कह रहा है एसबीआई को, मतलब S B I board of director S B I का है, तो एसबीआई को कौन एडवाइस करेगा, तो भाई वो तो एक ही कर सकता है ना। यानी यहां पर सौ प्रतिशत जो आंसर होगा वो आंसर होगा R B I. Okay clear everyone, ये एकदम बिल्कुल सही है। देखिए यही होता है एग्जामिनेशन। चलिए सही होना ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, मैंने तो आपको बता दिया, ठीक है। चलिए अब इस क्वेश्चन में देखिए बहुत सिंपल सा है, लंबा चौड़ा पैराग्राफ छोड़ दीजिए। यहां कहता है मोस्ट कॉमन एंड ऑब्वियस, तो याद रखना सबसे ज्यादा हमारे फॉरेक्स में होता है फ्लक्चुएशन, और इसे ही हम लोग कहते हैं एक्सचेंज रिस्क। क्या पता हमने डील कर ली आपसे one dollar equal to eighty rupees में, और अचानक वो डील हो गई सेवेंटी रुपीज़ में, तो जरा सोचिए, मान लो अगर हमको आपसे एक हज़ार डॉलर चाहिए होता तो पहले अब कितना आता, पहले कितना आता एट्टी थाउजेंड रुपीज़, अब कितना आएगा सेवेंटी थाउजेंड रुपीज़। ये क्यों हुआ? क्योंकि हमारा जो मार्केट है क्या हुआ, वो फ्लक्चुएट किया। Getting everyone? और इसे ही हम लोग कहते हैं एक्सचेंज रिस्क ना। आपके ऑर्गेनाइजेशन में अगर मैं बात करता हूं, कुछ भी अगर मान लीजिए मिस्टेक हो गई आपके प्रोसेस सिस्टम के कारण, आपके मशीन के कारण, तो याद रखिएगा उसे हम लोग कहते हैं operational mistake by man, mistake by machine. और तीसरा हमारा क्या है, मान लीजिए कोई पार्टी डिफॉल्ट होती है, चाहे काउंटर पार्टी डिफॉल्ट क्यों ना हो, तो उसे हम लोग कहते हैं क्रेडिट रिस्क, ठीक है। चलिए अगला बहुत प्यारा क्वेश्चन, इसको ध्यान से पढ़िए everyone. Which of the following statement is not true, कौन सही नहीं है? हम सभी लोगों को पता है फेड वायर मतलब होता है फेडरल रिजर्व अमेरिका का है ये, कहाँ का? अमेरिका का। देखिए आपके क्वेश्चन में हिंट छुपी हुई है। तो Fed wire system which is a part of regulatory body, chip is the on by the financial institution that use it for payment that less time sensitive in nature. Bank typically prefer to use chip instead of Fedwire as chip is less expensive. Fedwire थोड़ा काफी महंगा है। One of the reason is that Fedwire is real time gross settlement, while chip जो है वो पेमेंट हमारा नेट बेसिस पर होता है, जैसे नहीं हमारे देश में एन ई एफ टी होती है। It handle large number of payment across U K covering inter bank transfer, local borrowing and lending payment. तो आपको बताना है आंसर क्या होगा एवरीवन। तो ये यूके का तो नहीं है भाई साहब, तो गलती तो यही है।
ठीक है, चलिए थोड़ा सा समझ लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, आ, जैसे चिप था उसी प्रकार फेडवायर भी है। तो this is the another U S payment system जिसको वहाँ का जो सेंट्रल बैंक है फेडरल रिजर्व वो यूज़ करता है, और ये पूरे यू एस ए में एप्लीकेबल है, और ये और भी पुराना है नाइनटीन एटीन से। एंड ये बेसिकली मेजोरिटी ऑफ जो डोमेस्टिक पेमेंट होता है ना अमेरिका में, उसको सेटलमेंट ये करती है। It is automated computer based messaging and payment system है जो ग्रॉस बेसिस पे काम करता है। जरा समझिएगा, अगर ग्रॉस बेसिस की बात करें तो फेडवायर, नेट बेसिस की बात करें तो क्या हो गया हमारा, the answer is the answer is chip. All U S bank maintain account with Federal Reserve Bank and allotted to, उनको एक ए बी ए नंबर मिलता है जिससे वो आइडेंटिफाई कर पाते हैं कहाँ से पैसा आ रहा कहाँ नहीं जा रहा। अभी प्रेजेंट में अगर मैं बोलूँ तो करीब एज कंपेयर टू चिप ये करीब नाइन थाउजेंड इसके पार्टिसिपेंट हैं और handle a large number of payment across U S A covering interbank transfer out of New York, local borrowing and lending, commercial payment and also some securities transaction related to the payment for domestic bank also. ठीक है, चलिए।